हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सिर्फ एक kacche aalu से एकदम चटपटा और मज़ेदार नाश्ता, जिसे हम झटपट बना लेंगे बिल्कुल घर के ही सामान से। वैसे तो आलू के बहुत तरीके के स्नैक्स बनते हैं, पर इस स्नैक्स की खासियत ही कुछ अलग है, जो कि इतना ज़्यादा कुरकुरा और Crispy बनता है जो सभी को एक ही बार में पसंद आ जाता है। तो चलिए इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आपको ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिएगा। यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिया है, यहाँ पे मैंने एक कच्चा आलू लिया है। अब इसको हम फटाफट छील लेते हैं। तो चलिए छील लेते हैं, तब तक आप बताइए कि हमारी मज़ेदार सी रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं डियर।
तो फ्रेंड देखिए आलू को मैंने अच्छे से छील लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग करने के लिए हमें इस तरीके से इसको बीच से डिवाइड कर लेना है और फिर हमें इस तरीके से इसके क्यूब्स कट करने हैं लंबे लंबे, और फिर इस तरह से हम इसको छोटे छोटे पीसेस में कर लेंगे। ये देखिए, तो ये रेसिपी की खासियत ये है कि इसे बिना आलू उबाले बनाया जाता है, तो टाइम की बचत है और गैस की बचत है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम आलू को कट कर लेंगे। तो वेट में ये आलू हमारा मुश्किल से 50 ग्राम था और नाप में एक बड़ा आलू था। अगर आपका छोटा आलू है तो आपको दो आलू लग जाएगा। तो फटाफट आलू को इस तरीके से हमने कट कर लिया है। और अगर आपकी फैमिली बहुत ज़्यादा लंबी है तो आप आलू की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ पे हम ले लेंगे ठंडा सा पानी। अगर आपके पास ठंडा पानी ना हो तो आप रूम टेम्परेचर का भी ले सकते हैं। और इसके अंदर हम आलू को डाल देंगे और तीन से चार पानी अच्छे से मलते हुए आलू को वॉश करेंगे ताकि इसका जितना स्टार्च है वो निकल जाए। तो तीन से चार पानी वॉश करना है ताकि इसका स्टार्च निकल जाए, तभी ये रेसिपी कुरकुरी और Crispy बनेगी। तो चलिए फटाफट हम इसको वॉश कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए आलू को मैंने तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, हमने लिया है एक मीडियम साइज़ की प्याज। प्याज का इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप प्याज खाते हैं तो इस रेसिपी में ज़रूर डालना, आपको खा के मज़ा आ जाएगा। अगर नहीं खाते तो इसको हटा सकते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ एक प्याज डालनी है, वो भी मीडियम साइज़ की, ज़्यादा बड़ी है तो सिर्फ आधी डालना। तो प्याज को हमें फटाफट छील लेना है और फिर इसको कैसे कट करना है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम बीच से कट कर लेंगे और ये वाला जो भाग होता है सफ़ेद वाला, इसको ज़रूर निकाल लेना है, इसका टेस्ट अच्छा नहीं होता है, तो इसको हमें नहीं यूज़ करना है। तो देखिए इस तरीके से निकाल लिया और प्याज को हम इस तरीके से मोटा मोटा कट करेंगे। ये देखिए, तो आलू भी तैयार है और प्याज भी तैयार है। तो चलिए फटाफट इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड अब हम क्या करेंगे, सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार ले लेंगे और उसके अंदर अपने आलू को ट्रांसफ़र करेंगे और अब इसके अंदर हम अपनी प्याज डाल देंगे। फिर इसके बाद हमने दो ग्रीन चिली को इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। आप चाहे तो इसको बीच से तोड़कर भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से कट करके डालेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये पिस जाएगा। फिर हमने पाँच कलियाँ लहसुन की ली हैं। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो लहसुन को हटा सकते हैं। फिर इसके बाद मैंने एक इंच का अदरक लिया, जिसको अच्छे से वॉश करके छिलका निकाल लिया और अदरक ज़रूर डालना है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, और एक छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे सौंफ। सौंफ का जो फ्लेवर आता है वो मैं आपको क्या बताऊँ। आप इस रेसिपी को एक बार बनाकर खा के देखिएगा तो आप मेरी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएंगे। फिर इसके बाद हम थोड़ा सा इसके अंदर डाल देंगे हरा धनिया, जिसको हम डंठल के साथ डालेंगे। तो हरा धनिया महंगा है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको हटा भी सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, बिना पानी डाले इसको कवर कर देंगे और बिल्कुल अच्छे से दो से तीन बार मिक्सी को चला चला कर पीस लेंगे। एक साथ मत पीसना, नहीं तो मिक्सी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि आलू थोड़ा सा हार्ड होता है। तो जब रोक रोक के चलाएंगे तो बिल्कुल अच्छे से इसका पेस्ट बन जाएगा। पानी डालने की गलती मत करना, क्योंकि आलू और प्याज में खुद का पानी होता है। तो चलिए इसको पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने इसको पीस लिया है। पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि आलू में खुद का पानी होता है। और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से पीस गया है और पेस्ट बन गया है इसका। अगर आप पानी मिला देंगे तो ये पतला हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, एक बड़े साइज़ का बर्तन लेंगे और उसके अंदर इस पेस्ट को हम ट्रांसफ़र करेंगे। सारा का सारा, बिल्कुल भी बचाएंगे नहीं, वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। तो इस तरीके से मैंने बिल्कुल अच्छे से निकाल लिया है। अब इसको साइड में रख देंगे और अब इसके अंदर हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। क्या क्या आइए आपको बताते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, जिससे बहुत ही अच्छा सा लुक आएगा। अगर आपके पास कुटी वाली ना हो तो आप पिसी वाली भी डाल सकते हैं। तो सिर्फ हाफ टी स्पून डालना है। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन चिली डाली, इसीलिए मैंने ग्रीन चिली डालने के बाद कुटी हुई लाल मिर्च कम डाली है। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे हाफ टी स्पून तक चाट मसाला, जिससे बहुत ही अच्छा सा चटपटा सा फ्लेवर आएगा। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी। हल्दी हमें कितनी डालनी है, सिर्फ चौथाई चम्मच, ज़्यादा हल्दी नहीं डालनी है। फिर इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे ज़ीरा हाफ टी स्पून तक। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर चौथाई चम्मच। और फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग ज़रूर डालनी है, इससे फ्लेवर आने के साथ साथ रेसिपी को पचाने में मदद लेगी। तो चौथाई चम्मच हमने इसके अंदर हींग डाल दिया है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, जिसको हम इस तरीके से ले लेंगे और इस तरह से मसलते हुए डालेंगे। इसको डालने से बहुत ही अच्छा सा लुक भी आएगा, खुशबू भी आएगी और टेस्ट तो दुगना आ जाएगा। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल। अगर आपके पास सफ़ेद तिल ना हो तो आप इसकी जगह पे काला तिल भी डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें कड़ी पत्ता को कट करके डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें मगरैल भी डाल सकते हैं, जिसको कलौंजी भी बोलते हैं। तो यहाँ पे तिल डालने से बहुत ही सुंदर सा लुक भी आएगा और ये प्रोटीन से भरपूर हो जाएगा और इसमें कैल्शियम भी पाया जाता है तिल में हमारा। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर इसके बाद मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर हम डालेंगे ऑयल। एक बड़ा चम्मच ऑयल डालेंगे, जिससे रेसिपी बहुत ही कुरकुरी और Crispy बनेगी। तो आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, लेकिन जो भी डालने हो एक बड़ा चम्मच डालना और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे नमक। तो नमक आपको तभी डालना है जब आप इस रेसिपी को बनाना चाहें, पहले से नमक डालने की गलती नहीं करनी है। अगर आप पेस्ट में नमक डाल देंगे आलू का पेस्ट बनाते समय तो वो काला हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना, जितना नमक खाते हैं उतना डाल सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे खूब ढेर सारा हरा धनिया। अगर आपके पास हरा धनिया ना हो तो बिना हरा धनिया के भी बना सकते हैं। हरा धनिया को हटा देना, तो हरा धनिया डालने से टेस्ट भी अच्छा आएगा और लुक भी अच्छा आएगा।
पाँच मिनट का रेस्ट देंगे और पाँच मिनट के बाद चेक करेंगे।
बर्तन लेंगे। अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे आइए आपको बता देते हैं। अब इसमें हम डालेंगे हर किचन में मौजूद सूजी, जिसको रवा भी बोलते हैं, सेवनीला भी बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलना। यहाँ पे देखिए मैंने बारीक वाली ली है, अगर आपके पास मोटी वाली हो तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, आप इसको मिक्सी जार में डालकर एक बार ग्राइंड कर लेंगे तो वो बारीक हो जाएगी। वेट नहीं है, मुश्किल से हमारी बीस ग्राम है और नाप में एक छोटा कप है। अगर आपका बड़ा कप है तो आपको सिर्फ आधा कप लगेगी। अब सूजी को हम इस तरीके से छन्ना ले लेंगे, उसके अंदर डाल देंगे और फिर इसके बाद हम इसमें क्या डालेंगे, जितना हमने सूजी लिया था उतना ही हम इसमें लेंगे बेसन, मोटा महीन जो भी बेसन हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और इस तरीके से मिलाते हुए इसको हम छान लेंगे। तो बेसन और सूजी इस्तेमाल करने से पहले छानिएगा ज़रूर, क्योंकि मार्केट से जब हम लेके आते हैं तो इसमें कुछ ना कुछ होता ही है। तो आप इसको जब छान लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो चलिए इसको फटाफट छान लेते हैं। तो आप तब तक बताइए कि आप हमारी इस मज़ेदार सी रेसिपी को कहाँ से देख रहे हैं और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिए। तो चलिए इसको फटाफट छान लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सूजी और बेसन को मैंने छान लिया। ये जो मोटी मोटी गुठलियाँ बची है इसको हम साइड में रख देंगे। और अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे आइए आपको बता देते हैं। अब इसमें हम डालेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी। हल्दी हमें डालनी है चौथाई चम्मच। और इसके अंदर हमें कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ हल्दी डालनी है। हल्दी डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम क्या ले लेंगे, रूम टेम्परेचर का पानी, ना ठंडा ना गर्म। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे एक साथ पानी डालने की गलती मत करना, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे, फिर आपको हटाने में दिक्कत होगी। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से मिला लीजिए। तो हल्दी डालने से बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा। तो इस तरीके से मिक्स कर लीजिए। जब इसकी सारी गुठलियाँ ख़त्म हो जाए तब इसमें और पानी ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक गिलास पानी ऐड कर दिया है। अभी भी यह मुझे उतना पतला नहीं लग रहा है जितना मुझे चाहिए, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डालूंगी। तो एक गिलास पानी डाला है, फिर उसके बाद मैंने आधा गिलास पानी लिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे बिल्कुल रनी तरीके से हम बैटर बना लेंगे। बैटर हमारा बिल्कुल रनी होनी चाहिए, यानी जब हम इसको इस तरीके से गिराएं तो बिल्कुल अच्छे से गिरना चाहिए। और सारी गुठलियाँ मैंने इसको ख़त्म कर ली है। जब आप बेसन को छान के लेते हैं तो उसमें गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं, अगर बिना छाने लेते हैं तो गुठलियाँ भी पड़ जाती हैं और उसके अंदर कुछ और जाने का भी खतरा रहता है। तो अब इसको हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि बेसन और सूजी हमारा अच्छे से फूल जाए। जब तक बेसन और सूजी फूल रहा है तब तक हम दूसरा काम करेंगे, इसे साइड में रख देंगे। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई ली है। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, आप चाहें तो पैन भी ले सकते हैं इसकी जगह पे। जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। जब तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून तक ज़ीरा।
और फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग ज़रूर डालनी, इससे रेसिपी चटपटी होने के साथ साथ पचाने में मदद मिलेगी। और फिर इसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी प्याज। तो यहाँ पे हमें ज़्यादा प्याज का इस्तेमाल नहीं करना, बस हमने एक चम्मच प्याज लिया है। और इस तरीके से हम इसको अच्छे से 10 से 15 सेकंड भून लेंगे। प्याज हमारी जब बिल्कुल अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो जाएगी, तब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अदरक। तो यहाँ पे देखिए मैंने अदरक को इस तरीके से मोटा मोटा कट करके लिया है, आप चाहें तो इसको ग्रेट करके भी ले सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे ग्रीन चिली। तो दो ग्रीन चिली को मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया, आप चाहें तो इसका पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे हम सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन जाएगी, तब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। क्या क्या आइए आपको बता देते हैं। थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी, थोड़ा सा इसके अंदर डालेंगे गरम मसाला जो मेरा होम मेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे चाट मसाला और हाफ़ टी स्पून इसमें डालेंगे सौंफ, जिससे बहुत ही अच्छी खुशबू और टेस्ट दोनों आएगा। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, क्योंकि हमने हरी भी डाली है। और अब इसके बाद हम सारे मसालों को 10 से 15 सेकंड अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे देखिए मसाले बिल्कुल अच्छे से भुन गए, बहुत ही प्यारी सी खुशबू आने लगी है। तब इसके अंदर अपना आलू ट्रांसफ़र कर देंगे और आलू को हम 10 से 15 सेकंड अच्छे से भूनेंगे ताकि आलू की जितनी भी नमी है वो ख़त्म हो जाए। और आलू की जब नमी ख़त्म हो जाएगी तो आप इस रेसिपी को लंबे समय तक स्टोर कर पाएंगे। तो यहाँ पे 10 से 15 सेकंड हमें आलू को बिल्कुल अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे देखिए आलू हमारे बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। फिर इसके बाद हम इसमें क्या डालेंगे, हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर। और अब इसके बाद हम इसको चटपटा बनाने के लिए इसके अंदर डालेंगे नींबू का रस। तो यहाँ पे मैंने आधा नींबू का रस लिया, इस तरीके से निचोड़ लेंगे हाथ से और इस तरीके से लगा के, ताकि बीज इसके अंदर ना जाए। वैसे तो मैंने सारे बीज निकाल लिए, फिर भी मैंने लगा लिया ताकि अगर एक बीज भी हो तो वो हाथ पे रुक जाए। तो यहाँ पे नींबू का रस डालने से बहुत ही अच्छा सा चटपटा सा फ्लेवर आएगा। अगर आपके पास नींबू का रस ना हो तो आप इसकी जगह पे क्या डाल सकते हैं, आमचूर पाउडर डाल सकते हैं डियर। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे सबसे लास्ट में नमक। तो फ्रेंड अब इसमें हम डालेंगे सबसे लास्ट में नमक। नमक हमें सबसे लास्ट में इसलिए डालना है क्योंकि अगर हम पहले डालेंगे तो आलू अपना पानी छोड़ देगा। तो इसीलिए हमें सबसे पहले आलू को अच्छे से भून लेना है, सारे मसालों को भून लेना है और सबसे लास्ट में नमक डालना है। और नमक डाल के हम 10 से 15 सेकंड मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से ये तैयार हो चुकी है। बिल्कुल इस तरीके से सिमटने लगी, यानी समझ जाइए बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुकी है। अब आप इसको चख लीजिए, अगर आपको कुछ भी कम ज़्यादा लगे तो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने चख लिया है, बहुत ही चटपटा सा रेडी हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है चलिए अपने सूजी और बेसन के घोल को चेक कर लेते हैं, वो फूल गया होगा। अब उसके साथ काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमारा सूजी और बेसन का घोल था ये बिल्कुल अच्छे से फूल गया, थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे, एक से दो चम्मच।
और इसको आपस में इस तरीके से मिलाते हुए फेंट लेंगे। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ी सी हम इसके अंदर डालेंगे हींग। हींग ज़रूर डालनी है। बेसन की कोई भी चीज़ बनाइए तो उसके अंदर हींग डालते हैं तो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास हींग ना हो तो आप अजवाइन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमारा घोल रेडी हो चुका है। अब चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने पैन लिया है। जब पैन गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून तक ऑयल। ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर देंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब यहाँ पर मैंने लिया है सरसों, थोड़ा सा मैंने ग्रेटेड नारियल लिया है, नारियल का बुरादा, बल्कि एक चुटकी लिया है, ज़्यादा नहीं लिया है। अब इनको हम चटका लेंगे 10 से 15 सेकंड। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक ग्रीन चिली। अगर आप लोग ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। जब दोनों चीज़ें अच्छे से हो जाएंगी तो अपने घोल को इस तरीके से फेंट लेंगे और अब इसके अंदर ऐड करेंगे। और अब इसको हम गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे अच्छे से मिक्स करते हुए इसको पकाएंगे। इसको पकाने में बहुत ही कम टाइम लगता है, मुश्किल से एक से दो मिनट का टाइम लगता है और सूजी और बेसन बिल्कुल अच्छे से पकने लगता है। तो यहाँ पे आपको एक काम करना है, इसको कंटिन्यू चलाते हुए पकाना है और इसको पकाते समय गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम रखना है, हाई फ्लेम नहीं रखना है। और दूसरी बात, आपको इसको छोड़ के नहीं जाना है। अगर आप इसको छोड़ के चले जाएंगे तो इसमें गुठलियाँ हो जाएंगी और फिर आप रेसिपी को बना नहीं पाएंगे। तो देखिए इस तरीके से जब हमने हल्दी डाला है, जिससे बहुत ही प्यारा सा कलर आया है, बिल्कुल नाम मात्र की हल्दी डाली है। तो यहाँ पे देखिए एक मिनट का टाइम हुआ है और बेसन और सूजी इस तरीके से पकने लगा है। बहुत ही आसान रेसिपी है और बेसन और सूजी तो हर किचन में होता है। अगर आप सूजी और बेसन का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप इन दोनों की जगह पे क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, चावल का आटा। तो यहाँ पे देखिए सूजी और बेसन बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। बेसन में पाया जाता है प्रोटीन, फाइबर, और जो सूजी होती है वो बहुत ज़्यादा लाइट वेट होती है, तो उससे आपका जो पेट है वो तो फुल हो जाता है लेकिन वेट नहीं बढ़ता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमारा बिल्कुल डो तैयार हो चुका है, बिल्कुल गूंदे हुए आटे के फॉर्म में आ गया है। और आपको आपको चेक करने का तरीका बताएंगे। इस तरीके से आप लीजिए और इसको गोला बना के देखिए। तो देखिए मैं गोला बना के देख रही हूँ, बिल्कुल भी क्रैक नहीं पड़ रहे हैं गोले में। अगर आपका गोले में क्रैक पड़ रहा है तो आपको थोड़ा सा और पकाना है, तो मेरा बिल्कुल भी नहीं पड़ रहा है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मिश्रण को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इतना ठंडा होना चाहिए कि आप इसे छू पाएँ। तो यहाँ पे देखिए जब ये बिल्कुल गूंदे हुए आटे के फॉर्म में आ जाए और बिल्कुल अच्छे से इस तरह से सिमटने लगे, तभी आपको इसको बंद करना है गैस के फ्लेम को। अब चलिए इसको ठंडा करने के बाद आपसे मिलते हैं। और अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आइए आपको बताते हैं। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे हर किचन में मौजूद गेहूं का आटा। ये वही आटा है जिससे हम लोग रोटी बनाते हैं, चपाती बनाते हैं। और वेट में ये हमारा 150 ग्राम है और नाप में एक बड़ा कप है। अगर आपका छोटा कप है तो आपको दो कप लग जाएगा, कटोरी से नाप रहे हैं तो एक बड़ी कटोरी। इसको कैसे डालना है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो थोड़ा थोड़ा डाल के इस तरीके से मिक्स करेंगे, एक साथ डालने की गलती नहीं करनी है। ये देखिए, इस तरीके से डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से डाल रहे हैं और मिक्स कर रहे हैं। तो अगर आपको लगे कि आपका ये जो पेस्ट है वो बहुत ज़्यादा गीला हो रहा है तो आप इसमें चावल का आटा भी डाल सकते हैं थोड़ा सा, जिससे क्या होगा कि ये गाढ़ा हो जाएगा। लेकिन चावल का आटा डालेंगे तो क्या होगा कि वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, तो बुज़ुर्ग उसे नहीं खा पाएंगे। तो अगर आप गेहूं के आटे के साथ बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और ये ऊपर से तो Crispy होगा ही, अंदर से सॉफ्ट होगा। तो Crispy ज़रूर होगा क्योंकि ये kacche aalu से बनना है, तो इसको बात को घबराने की ज़रूरत नहीं है कि गेहूं के आटे से बना रहे हैं Crispy नहीं होगा, Crispy 100% होगा, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसको बना लिया है। अब हम चम्मच को साइड में रख देंगे और हाथ से मिलाएंगे। अभी आपको लग रहा होगा कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट है, लेकिन ये सॉफ्ट नहीं है, ये बिल्कुल परफेक्ट है, जैसा हमें चाहिए वैसा ही है। और इसमें हमने कोई भी एक्स्ट्रा पानी नहीं डाला है, जो हमारा आलू और प्याज का पानी था उसी से ये बिल्कुल हो गया है। अब ये हो गया है, 2 मिनट के लिए हम इसको रेस्ट पे रख देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए और 2 मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड 5 मिनट हो चुका है इसको रेस्ट पे रखे हुए और ये देखिए 5 मिनट के बाद जब आप इसको इस तरीके से छुएंगे चम्मच से तो देखेंगे कि ये थोड़ा सा गीला हो गया है। तो अब आप लोग सोचेंगे कि ये गीला हो गया तो कैसे recipe बनेगी, यानी नाश्ता कैसे बनेगा। तो बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं, आपको इसे 5 मिनट का रेस्ट ज़रूर देना है ताकि आलू और प्याज जितना भी पानी छोड़ना है वो एक बार में छोड़ दे और मसालों का फ्लेवर बिल्कुल अच्छे से निकल कर आ जाए। तो सारे मसाले बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गए, बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है। तो अब हम चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए हैं गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया है, आप चाहे तो इसकी जगह पे कढ़ाई भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी और फैला हुआ लीजिए। और अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच ऑयल, आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। और यहाँ पे हम इस तरीके से इसको हथेली को ऊपर रखेंगे। अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही है ऊपर रखने के बावजूद भी तो समझ जाइए तेल अच्छे से गर्म हो गया है। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो गैस के फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और जब मीडियम फ्लेम हो जाएगा तब अपने मिश्रण को हम इसके अंदर पूरा का पूरा ट्रांसफ़र करेंगे। बिल्कुल भी बचाएंगे नहीं, वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है और मीडियम फ्लेम पे हमें इसको अच्छे से चलाते हुए आटे को पकाना है। तो आलू की जितनी भी नमी होगी उसको भी ख़त्म करना है, आलू भी हमारा कुक हो जाएगा और आटा भी हमारा अच्छे से कुक हो जाएगा। 50% हमें इसको पकाना है और 50% हमें इसे कच्चा रखना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम मिलाते जाएंगे तो ये बिल्कुल गूंदे हुए आटे के फॉर्म में आने लगेगा और इस तरीके से बिल्कुल सिमटने लगेगा। जब ये सिमटने लगे तो आपको इसको और अच्छे से इस तरह से मिलाना है ताकि जितनी भी आलू की नमी है वो निकल जाए। और इस recipe को आप इस तरीके से बनाएंगे तो आप इसको पूरे महीने स्टोर कर पाएंगे। अगर आप इसको ऐसे ही बना देंगे तो आलू का जो पानी होगा उसकी वजह से ये recipe लंबे समय तक कुरकुरी भी नहीं रहेगी और ख़राब भी हो जाएगी। तो जो हम आलू और प्याज का पानी जला देंगे तो उससे इस recipe की लाइफ बढ़ जाएगी।
तो देखिए इस तरीके से हमने इसको अच्छे से मिक्स करते हुए पका लिया है। गैस का जो फ्लेम था वो हमने मीडियम ही रखा है, हाई फ्लेम पे इसको नहीं पका रहे हैं। और अब हम इसको इतना पकाएंगे कि ये बिल्कुल गूंदे हुए आटे के फॉर्म में आ जाए। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है आटे को पकाते हुए। ये देखिए इस तरीके से हमारा बिल्कुल अच्छे से सिमटने लगा है और इस तरीके से इसका जो कलर है वो भी चेंज हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मिश्रण को हम हल्का सा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, इतना ठंडा कि हम इसे छू पाए। तो चलिए इसको हल्का सा ठंडा करने के बाद आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड देखिए इतना ठंडा हो गया कि हम इसे आराम से छू पा रहे हैं। अब हम अपने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे, आप घी और बटर भी लगा सकते हैं। और इस तरीके से हम 10 से 15 सेकंड इसको मसलेंगे। हल्का सा गुनगुना होगा तभी मसलना है। मसलने से क्या होगा, ये बहुत ही अच्छे से चिकना हो जाएगा और इसमें जो एयर है वो निकल जाएगी और ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी और Crispy बनेगी। तो देखिए इस तरीके से हमने अच्छे से इसको मसल लिया है। अब हम यहाँ पे एक ले लेंगे रोटी का चकला और इसके ऊपर हम लगा लेंगे अच्छे से ऑयल। आप घी और बटर भी लगा सकते हैं और ये काम आपको ज़रूर करना है। इस तरीके से इसको ग्रीस कर लेना है। और अब हम पूरा का पूरा मिश्रण ले लेंगे और 10 से 15 सेकंड इसको इस तरीके से हम आगे की तरफ लेके आएंगे और पीछे करेंगे। ऐसा हम 4 से 5 बार करेंगे, इससे बहुत ही अच्छा सा रिजल्ट आएगा और ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। और अब हम इसके इस तरीके से 3 पार्टीशन कर देंगे। दो को हम साइड में रख देंगे और एक के साथ हम काम करेंगे। अब इसको हम ले लेंगे और 10 से 15 सेकंड इस तरीके से हथेली पे मसलेंगे। तो जैसे हमारी रोटी का लोई होता है उसका हमें दुगना लेना है और इस तरीके से हमें इसको 10 से 15 सेकंड मसल के चिकना कर लेना है। फिर इसके बाद इस तरीके से ऑयल लगाने के बाद इसको हमें इस तरह से फ्लैट कर देना है। अब हम बेलन पे भी थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ताकि ये चिपके ना। और अब इसे हम रोल आउट करेंगे। ख्याल ये रखना है कि हमें इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा मोटा नहीं। तो शेप आप कोई भी दे सकते हैं इसको, आप इसको 3 एंगल में, 4 एंगल में या फिर स्क्वायर में किसी भी शेप में बना सकते हैं। मैं इसको कैसे बनाऊंगी अभी आपको बताऊंगी। तो पहले हम इस तरीके से अच्छे से घुमाकर एक बराबर से बेल लेंगे इसको। थोड़ा सा ये इस तरीके से हमें मोटा रखना है। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको रोटी से हल्का सा मोटा रखा है। तो ये हल्का सा इस तरीके से बिखरेगा, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसको पका के लिया है आटे को। अब हम एक कटोरी ले ले रहे हैं और इसको हम हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे चारों तरफ से किनारों को, और इस तरीके से रख के इसकी कटिंग करेंगे। तो आप चाहें तो ग्लास भी ले सकते हैं या फिर आप इसकी जगह पे कोई कटर भी ले सकते हैं। तो कोई ज़रूरी नहीं कि आपको इसे गोल ही बनाना है, आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। बस आपको ख्याल ही रखना है कि इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। ये देखिए तो इस तरीके से ये जो बचा हुआ है इसको हम इस तरह से कर लेंगे फिर से गोल और सेम पहले वाली की तरह बेल के फिर से बना लेंगे। और इसको निकालने का तरीका बहुत ही आसान है। आपको नाइफ़ ले लेना है और इस तरीके से किनारों को पहले से हल्का सा कर लेना है और ये देखिए निकल गया है। और इसको मैंने हल्का सा मोटा ही रखा है। मोटा रखेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, इतना मोटा रखा है देखिए इस तरीके से। तो चलिए फटाफट सारे बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने सारा बना लिया है और एक आलू और एक कप गेहूँ के आटे से देखिए कितना ढेर सारा बन चुका है। अब चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ। आप इस तरीके से बना कर इसे हवा बंद डिब्बे में भर के रख सकते हैं। जब आपका मन करे या मेहमान आए आप गर्मा गर्म बना के इसको सर्व कर सकते हैं और आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में, पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो चलिए इसको चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए हैं गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया है, आप चाहे तो कढ़ाई भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा फैला हुआ भारी लीजिए। तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है, लेकिन इतना गर्म नहीं करना है कि इसमें से धुआँ निकल जाए। हल्का सा जब तेल गर्म हो जाएगा तो इस तरीके से हथेली को रखेंगे। अगर गर्माहट महसूस हो रही है तो समझ जाइए तेल गर्म हो चुका है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम कर देंगे और इस तरीके से अपने तैयार नाश्ते को डालेंगे। ये देखिए, और एक बार में उतना ही डालेंगे जितना कि पलटने में दिक्कत ना हो। एक बार में बहुत सारा मत डाल देना, नहीं तो इसको पकने में दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने डाल दिया है। अब गैस के फ्लेम को हमने मीडियम रखा है, हाई फ्लेम पे इसको नहीं पकाएंगे। और जब ये इस तरीके से ऊपर की तरफ आने लगेंगे तो इस तरह से इसको हम करछी से थोड़ा सा नीचे की तरफ दबाएंगे। तो इस रेसिपी को बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है और आपको इसे खा के मज़ा आ जाएगा। तो ये मुश्किल से दो से तीन मिनट में बन जाती है और आपको इसे बनाने में बिल्कुल भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। बहुत ही आसान रेसिपी है। तो देखिए जब ये इस तरीके से फूल जाएगी तब इसको हम टर्न कर देंगे एक मिनट के बाद और गैस का फ्लेम मीडियम करके ही इसको पकाना है। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो क्या होगा कि ये ऊपर से तो कलर पकड़ लेंगे लेकिन अंदर से कुरकुरे नहीं बनेंगे, और लो फ्लेम में पकाएंगे तो ये फट जाएंगे। तो इसीलिए मीडियम फ्लेम में पकाना है। और अब हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और दो मिनट तक इसको सिकने देंगे अच्छे से और दो मिनट में ये रेडी हो जाएगी। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना, आपको खा के मज़ा आ जाएगा। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। अब इसको हम पलट लेंगे। ये देखिए दोनों ही साइड से बिल्कुल अच्छे से हो गया है, कितना प्यारा सा कलर आ गया है और कितनी ज़्यादा खस्ता लग रही है। अभी मैं आपको इसको बनाने के बाद तोड़ कर भी दिखाऊंगी कि अंदर से कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और खस्ता होती है और ऊपर से बहुत ही ज़्यादा Crispy और करारी होती है। तो जब ये पक जाएगी तब इसको हम इस तरीके से छन्ने में निकालेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस चला जाए। और आप इस तरीके से बना के इसे स्टोर भी कर सकते हैं और आप इसे चाय के साथ, केचप के साथ या फिर ऐसे भी खाएंगे तब भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, क्योंकि हमने जो मसाला डाला है वो इसको काफ़ी ज़्यादा चटपटा बना देता है। और देखिए इस तरीके से हमारी कितनी बढ़िया तरीके से फूली फूली सी बनी है। तो आपकी भी ऐसी ही बनेगी अगर आपने मेरी बताई टिप एंड ट्रिक को फॉलो किया। अब इसको हमने दस सेकंड ऐसे रखा, अब इसको हम साइड में रख देंगे और हमें तेल को फिर से गर्म कर लेना है। जब तक तेल गर्म नहीं होगा हमें नहीं डालना है। जब एक बार हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो हम अपनी बाकी बची वाली को भी बना लेंगे। तो यहाँ पे बस आपको ख्याल ये रखना है कि इसे हाई फ्लेम पर नहीं बनाना है, और ना ही बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे। तो चलिए फटाफट सारी बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और आप हमारी रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं वो भी कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलना। तो चलिए फटाफट सारी बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता, जिसे हमने एक kacche aalu और एक कप गेहूं के आटे के साथ तैयार किया है। देख लीजिए इसका फाइनल रिजल्ट कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए कितना ज़्यादा Crispy बना है और सारे ही हमारे इसी तरीके से Crispy बने हैं। और मैं आपको तोड़ कर दिखाऊंगी अंदर से ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से दोनों लेयर बिल्कुल खुल रही है, यानी ये बिल्कुल अंदर से अच्छे से कुक हुआ है। और इसे मैंने सर्व किया है टमाटो केचप के साथ। अगर आपको होममेड केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ, मोमोज चटनी के साथ और आप इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं चाय के साथ। तो कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी रेसिपी, जिसे हमने किचन की दो सामानों से बनाया है और मसाले तो हर घर में होते हैं, तो आप इसमें मसाले अपने इच्छा अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं। तो आप इसे बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में और पति के लंच बॉक्स में देने के साथ साथ अपने लिए भी चाय के साथ सर्व कर सकते हैं और मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं। तो मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ इस मज़ेदार सी रेसिपी को एंजॉय करने। आप भी बनाइए, खाइए, अपनी फैमिली वालों को खिलाइए। और रेसिपी में आपको कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फ़ायदा उठा पाए सबसे पहले।
तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए सूजी और बेसन का जो ये है बिल्कुल इतना ठंडा हो गया कि हम इसे आराम से छुपा रहे हैं, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, हल्का सा गुनगुना है। तो अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, हम इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया, जिसको मैंने हल्का सा भून के इस तरीके से दरदरा कूट लिया है, साबुत धनिया है। इससे बहुत ही अच्छा सा लुक और टेस्ट दोनों आएगा। फिर इसके बाद थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, जिससे बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा। अगर आपके पास कुटी वाली ना हो तो आप पिसी वाली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम क्या डालेंगे, हम इसमें डालेंगे ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे जो मेरा होम मेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक शिमला मिर्च, जो मैंने ग्रीन वाली ली है। आप चाहें तो येलो और रेड वाली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो शिमला मिर्च पे पाया जाता है बहुत सारा कैल्शियम। तो इसमें जो मैं वेजिटेबल ऐड कर रही हूँ, अगर आपकी इच्छा हो तो आप ऐड कीजिए, ना इच्छा हो तो आप इसको हटा भी सकते हैं। आप इसे सिर्फ सूजी और बेसन के साथ ही बना सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे आधा टमाटर लिया है, जिसके मैंने बीज और जूस निकाल दिया है और इस तरीके से इसको कट कर लिया है। अगर आप बीज और जूस के साथ लेंगे तो ये रेसिपी थोड़ी सी चिपचिपी हो जाएगी, फिर आपको बाइंडिंग के लिए कुछ डालना पड़ेगा। फिर मैंने यहाँ पे लिया एक मीडियम साइज़ का प्याज, अगर आपका बड़ा है तो आप सिर्फ आधा लेना, और इसको इस तरीके से फाइन काट लिया है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया, जिससे बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा।
और अब इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे कच्चा जीरा, एक से दो चुटकी, बस काफ़ी है। और इसके अंदर हमने सारी चीज़ें नहीं डाली है। जैसे आप इसमें और भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं, जैसे आप इसमें गाजर ऐड कर सकते हैं, आप इसमें पत्ता गोभी ऐड कर सकते हैं और आप इसके अंदर अपनी मनचाही कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। अगर आपको जो वेजिटेबल ना पसंद हो आप इसको हटा भी दीजिएगा। तो हल्का सा जब गुनगुना होगा तभी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको लगे कि आपके हाथ जल रहे हैं तो आप अपने हाथ को पानी में डाल के भी इसे मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको हल्का सा गुनगुना होगा तभी मिलाना है, तभी सारे फ्लेवर बिल्कुल इसके अंदर समा जाएंगे और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट मिलेगा। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मिला लिया है। अब हम अपने हाथों को वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद इसको शेप देंगे। बहुत ही प्यारा सा कैसा आपको बताएंगे। तो चलिए हाथों को वॉश कर लेते हैं। तो फ्रेंड हाथों को देखिए अच्छे से वॉश कर लिया है। अब यहाँ पे हम पतीलियों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। आप घी और बटर भी लगा सकते हैं। तो थोड़ा सा लगा लेंगे तो क्या होगा, ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। अब आप इसमें से थोड़ा सा पोर्शन ले लीजिए और आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो इस तरीके से हमने थोड़ा सा ले लिया है। अब आप इसको गोल बनाइए, इस तरीके से गोल बनाइए, या फिर आप इसको फोर एंगल में शेप दे दीजिए, या फिर आप इसको हार्ट शेप में भी बना सकते हैं, या फिर आप इसको इस तरीके से सिलेंडर का शेप भी दे दे सकते हैं। तो आपका जैसा मन हो आप इस तरीके से बना के इसे स्टोर कर सकते हैं। आप इसे सिर्फ इसी के साथ बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा और चटपटा बनाऊंगी। तो इसके लिए मैं क्या करूंगी, इस तरीके से इसको गोला बना लूँगी और फिर इस तरह से इसको चपटा कर लूँगी। ये देखिए। और फिर इसके बाद अपनी तैयार चटपटे आलू की स्टफिंग जो थी उसको मैं एक चम्मच भर के ले लूँगी और इस तरीके से रखूँगी और इनको इस तरह से पकड़ते हुए बिल्कुल अच्छे से लॉक कर दूँगी। यहाँ पे बिल्कुल भी आपको चिपकाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि सूजी और बेसन का जो ये घोल है जिसको मैंने इतना अच्छे से पका लिया कि बिल्कुल ये गूंधे हुए आटे के फॉर्म में आ जाता है। और फिर आपको इसको इस तरह से सील कर देना है। ये देखिए। और सील करने के बाद इस तरह से आपको इसको हल्का सा शेप दे देना है और हल्का सा इस तरीके से घुमा लेंगे तो बहुत ही प्यारा सा शेप बन जाएगा। ये देखिए कितना ज़रा देखने में सुंदर लग रहा है और खाने में कितना ज़्यादा टेस्टी लगता है, वो तो जब आप बनाएंगे तभी जान पाएंगे। अगर आप इसके अंदर आलू की स्टफिंग नहीं बनाना चाहते तो आप इसको ऐसे ही बना सकते हैं, ऐसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। लेकिन मुझे आलू की स्टफिंग डाल के बनाना बहुत ही अच्छा लगता है, मेरे घर में सभी लोग पसंद करते हैं, तो मैं इसलिए इस तरह से बना रही हूँ। और ये स्टफिंग बहुत ही आसानी में से बन जाती है, मिनटों में बन जाती है। तो देखिए इस तरीके से आपको रखना है और इस तरह से इसको अच्छे से चिपका लेना है। देखिए बहुत ही आसानी से आप इसको बना पाएंगे। और इस तरह से अंदर की तरफ पुश करते हुए इसको चिपका लीजिए और इस तरह से हल्का हल्का सा टैप टैप कीजिए, फिर इसको रोल कर लीजिए और ये देखिए इस तरीके से रेडी हो गया। कितना ज़रा सुंदर लग रहा है। तो देखिए दो बन गया है। आप इस तरह से बना के इसे हवाबंद डिब्बे में भर के रख सकते हैं। जब आपका मेहमान आए या मन करे आप निकाल के बना सकते हैं। आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में, पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो चलिए फटाफट सारे बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने इसको बना लिया है। आप इस तरीके से इसको रात ही में बना के फ्रिज में लगा सकते हैं और सुबह बच्चों के टिफिन बॉक्स में, पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो चलिए चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ।
तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया है, आप चाहे तो इसकी जगह पे कढ़ाई ले सकते हैं और इसमें मैंने तेल लिया है। मैं इसे कम तेल में बना रही हूँ, आप चाहे तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं। मैं इसे सल्लो फ्राई कर रही हूँ। तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तक तेल गर्म नहीं होगा हम इसके अंदर कुछ भी नहीं डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो इस तरीके से हथेली को रखेंगे और चेक करेंगे। अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही है तो समझ जाइए तेल गर्म हो चुका है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इस रेसिपी को हम मीडियम फ्लेम पर बनाएंगे। तो इस तरीके से डाल देंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसे हाई फ्लेम पे नहीं बनाना है, क्योंकि ये सूजी और बेसन का है। अगर आप हाई फ्लेम पे बनाएंगे तो ये जल्दी से काला हो जाएगा और अंदर से कच्चा रहेगा, बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा नहीं बनेगा। अगर आप लो फ्लेम पे पकाएंगे तो क्या होगा कि ये ऑयली बनेगा और फटने का डर रहेगा। तो इसलिए बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं कि जब भी वो सूजी और बेसन का कुछ बनाते हैं तो वो फट जाता है। उसका कारण ये है कि आप गैस के फ्लेम को हाई कर देते हैं और तुरंत ही पलटने लगते हैं। पलटने की गलती नहीं करनी है। जब तक ये अच्छे से एक साइड से सिक ना जाए आपको इसको पलटना नहीं है। और पलटना कैसे है उसकी भी एक ट्रिक होती है, वो हम आपको बताएंगे। तो चलिए दो मिनट के लिए पका लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुके हैं इसको पकते हुए। अब इसको पलटना कैसे, आप या फिर नाइफ़ ले लीजिए या फिर इस तरीके से कांटे वाला चम्मच ले लीजिए जो आपके पास हो। तो मैं नाइफ़ का इस्तेमाल कर रही हूँ जो हर किचन में होता है। तो आप इस तरीके से इसको पलट दीजिए। देखिए, ये देखिए कितना प्यारा सा कलर आ गया है एक साइड से। तब इसको हमने इस तरीके से टर्न कर दिया है और टर्न करने के बाद आपको इसे दूसरे साइड भी दो मिनट पकाना है। टोटल इसको बनाने में चार मिनट का टाइम लगेगा। तो आप इस तरीके से भी इसको टर्न कर सकते हैं। यहाँ पे फोक ले लीजिए और इस तरीके से नाइफ़ से इसको टर्न कर दीजिए। ये देखिए, या फिर आप खाली नाइफ़ से भी इसको टर्न कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल आसानी से हो जाता है। तो जैसा आपको इजी लगे। तो मुझे तो इस तरीके से नाइफ़ से ज़्यादा इजी लगता है। और इस तरीके से पलटने के बाद अब इसको हम दूसरे साइड भी दो मिनट पकाएंगे। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और आपको इसे खा के मज़ा आ जाएगा। तो आप चाहें तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं कम तेल में बना रही हूँ, आप भी कम तेल में बनाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनेगा। तो चलिए दो मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको दूसरे साइड से पकते हुए, बिल्कुल अच्छे से कुक हो गया है। अब हम इसको फटाफट निकाल लेंगे। ये देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में। तो यहाँ पे इसको निकालते समय आपको ख्याल ये रखना है कि इस तरीके से छन्ने में निकालना है ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस चला जाए। और ये देखिए कितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है खाने में से ज़्यादा Crispy है। और आपको इसे चाय के साथ, केचप के साथ, मोमो चटनी के साथ, जिसके साथ भी खाना है आप खा सकते हैं। आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में और पति के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, जिसे हमने बहुत ही कम चीज़ों के साथ बनाया है। वेजिटेबल आपकी अपनी इच्छा है, आप डालना चाहें तो डालिए, ना डालना चाहें तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से दस सेकंड रखेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस चला जाए। तो चलिए अब इसको सर्व करते हैं और इसका फाइनल रिजल्ट दिखाते हैं।
तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल रिजल्ट कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है खाने में से ज़्यादा Crispy है। चलिए आपको दिखा देते हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा Crispy और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। स्टफिंग देखिए कितने बराबर से फिल हुई है और इसे मैंने सर्व किया है ये वाली चटनी के साथ, केचप के साथ। अगर आपको टमाटो केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। तो कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ये रेसिपी जितनी ज़्यादा टेस्टी है उससे ज़्यादा ये हेल्दी है, क्योंकि हमने इसे सूजी और बेसन से बनाया है। तो जब भी आपका कुछ चटपटा और तीखा खाने का मन करे तो आप इस तरीके से बना के इसे खा सकते हैं और आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में, पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। ये रेसिपी जितनी ज़्यादा टेस्टी है उससे ज़्यादा ये हेल्दी है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कम चीज़ों के साथ बनने के साथ साथ प्रोटीन से भरपूर है, फाइबर से भरपूर है, क्योंकि इसमें हमने बेसन डाला है और आलू डालने की वजह से इसके सामने आप समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। तो कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फ़ायदा उठा पाएँ सबसे पहले। ये रेसिपी खाने में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और ये सूजी और बेसन से बनी है, तो इससे आपका पेट तो बढ़ेगा लेकिन वेट बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और आपको मेरी मेहनत ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना वीडियो को और फैमिली एंड फ्रेंड के साथ इस रेसिपी को बना के एंजॉय करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye and take care.